तो सभी को गुड मॉर्निंग सभी को नमस्कार सभी को जैहिन आप सभी का स्वागत है आपके अपने चहेते और लान इस्टिटूट तार्गरवित आलोक में शुरुबात करेंगे आप से फिर से एक नए टॉपिक की टॉपिक आपका है डिजिज एंड कंट्रोल एंड ट्री और सबसे बड़ी बात तो यह है कि हम इन बिमारियों से कैसे तो सुरुवात करेंगे बिना देर किये हुए साथियों सबसे पहले बात करते हैं आप डिजीज किसे कहते हैं रोक किसे कहते हैं देखिए अगर डिजीज की बात करूँ कहते हैं कि जब हमारे सरीर में कोई बाह जाती है हमारे अंग सही से कारे नहीं कर पाते हैं तो कहा जाता है कि व्यक्ति को रोग हो गया है ठीक है और अगर देखा जाए तो रोग कई प्रकार से होते हैं डिजीज कई टाइप के होते हैं जैसे कि ऐसे डिजीज जिनका जिनका एफेक्ट एक बहुत बड़े एरिया पर होता है, बहुत लंबे समय तक होता है, तो ऐसे डिजीज को करते हैं, pandemic, महामारी कहते हैं. आप जाने से, covid-19 है, महामारी था, cholera कई बार महामारी बन करके आया, इबोला महामारी बन करके आया, तो जब किसी बिमारी का प्रकॉप एक लंबे छेतर फर, लंबे समय तक होता है तो हम उस बिमारी को pandemic कहते हैं और अगर यही अगर किसी बिमारी का प्रभाव एक छोटे छेतर पर हो तो हम इसको महामारी कहते दोस्तों epidemic कहते हैं ठीक है और यह तो अलग बात हो गई लेकिन disease की जो परिभासा है हम आप सभी से इसके बारे में आज कु एक ऐसे disease एक ऐसे रोग जो बच्चे में जन्म के पहले ही हो जाते हैं मतलब बच्चा पैदा नहीं हुआ है उस बच्चे में रोग निर्धारित हो चुका है बच्चे का जन्म नहीं हुआ लेकिन बच्चे में रोग हो ठीक है तो ऐसे diseases का कहलाते हैं जिसमें बच्चा पै आप से यानि पीड़ी दर पीड़ी वो ट्रांसफर होते रहते हैं तो इसमें बच्चे का कोई दोस नहीं होता लेकिन बिमारी उसको हो जाती है कुछ बिमारिया ऐसी भी होती है जो जो जन्म के बाद होती है अब ऐसी बिमारिया जो जन्म के पहले हो जाए तो इसमें इसके बाद एक ऐसी बिमारी जो बच्चे के पैदा होने के बाद हो उसको हम कहेंगे एक्वाइलर डिजीज एक्वाइट का मतलब होता है उपारजित और एक्वाइट डिजीज में बच्चे का या रोगी वेक्टिका दोस होता है यहां पर आपके लिए बड़ी मेहनत करी एक स्लाइड बनाई है इस स्लाइड के तो हम लोग और भी अच्छे से इस टॉपिक को समझ पाएंगे तो दिहान से आप देखें सभी लोग रोग दो प्रकार का एक है कॉंजेनाइटल डिजीज है और एक क्वाइड है दोस्तों यहां जो जन्मजात रोग होते हैं जन्म से पहले हो जाते हैं इसमें ब्यक्तिका कोई दोस नहीं होता जैसे की आनुवंसिक रोग और वहीं अग अगर मैं बाहर निकला मुझे किसी वाइरस ने पकड़ लिया किसी बैक्टिरिया ने पकड़ लिया ठीक है तो इसमें मेरा दोस है मेरे हाथ गंदे मैं गंदे हाथ से खाना खा लिया और मुझे कोई विमारी हो गई इसमें मेरा दोस है ठीक है तो जिसमें ब्यक्तिका दोस हो जिसमें रोगी बैक्ति का दोस हो उसको हम कहते हैं उसको हम कहते हैं acquired disease और acquired diseases को दो भागों में divide कर दिया गया है एक जो छुआ छूच से फैलते हैं और एक जो छुआ छूच से नहीं फैलते हैं अगर देखा जाए तो छुआ छूच से फैलने वाले जो बिमारियां होती हैं उनको हम कहते हैं संक्रामक बिमारियां इन्फैक्सियस डिजीज तो जो संक्रामक बिमारियां होती है वो हमेशा रोगी ब्यक्ति से स्वस्त ब्यक्ति की और आती है मान लीजिए अभी कोई ब्यक्ति है और यह ब्कती इसको मालने जुखाम हुआ है ठीक है न, जुखाम हुआ है, काफी कोल सी ये पीडित है और मैं इसके पास गया, इससे हाथ मिलाया, इसके साथ उठा बैठा गले मिला, खाना भी नामद भूखाएं ठीक है न, इसका मैंने कपड़ा इस्तेमाल कर लिया तो अब क्या होगा अब इस रोगी बेक्ति से क्या होगा मैं स्वर्ष्थ था अब इसका जो जुखाम बुखार था वो आगया मेरे अंदर वो आगया मेरे अंदर तो जो छुआ छूष से बिमारिया फैलती हैं जो touchability से फैलती हैं तो उनको हम कहते हैं कि ये होती हैं infectious like virus, bacteria, proto प्रोजोवा, worm और fungus से होने वाले diseases ये सभी कैसे होते हैं सभी सभी को हम कहते हैं infectious disease क्योंकि अटेसिबिल्टी से फैलते हैं इसके बाद एक है non-infectious अब जो non-infectious है इसको हम कहते हैं असंक्रामक अब non-infectious क्या है असंक्रामक क्या है एक बार हम इसके बारें बात करेंगे ये यसी बिमारी होती है जो रोगी बैक्तिस स्वास्त बैक्ति chuck क्यों नहीं जाती है मतलब इसमें क्या है अगर किसी को रोग हुआ है किसी को बिमारी हुई है उसके पास बैठो, खाना पीना खाऊ उसके साथ आहात मिलाओ, गले मिलो, सम्बन रखो तो ऐसे में ये बिमारियां आपको नहीं होंगी जस्ट लाइक अगर किसी को पोलियो हुआ अगर किसी को गठिया हुआ है उसके पैर में गठिया होता है जब हमारे हड़ियों में मांस्पेशियों में यूरिक अमजमा होता है तो अगर किसी को गठिया हुआ है आप जाएए उस ब्यक्ति की सेवा कीजिए तो गठिया कभी आपको नहीं होगा या सपोज करो अगर किसी को लकवा मार गया है परलाइसिस हुआ है और उस ब्यक्ति की आप सेवा करोगे तो कभी भी नेवर आपको कभी परलाइसिस नहीं होगा या अगर माल लीजिए किसी ब्यक्ति को हार्ट्रेक आया हुआ है और जाकर उसको पानी पिलाओ उसके साथ रहो उसकी देख भाल करो तो कभी भी आपको हार्ट्रेक नहीं आएगा वापस ठीक है न यह बात ध्यान देना सभी लोग तो यह और संक्रामक रोग है छुआ-छु है जिसके बारे में कहते हैं कि यह अभिवाहित महिलाओं के अंदर होता है और जब हिस्टीरिया होता है तो उन अभिवाहित महिलाओं में लड़कियों में एक चिर्शिडापन देखा जाता है या बेहोसी बार-बार किसी बात पर गुस्सा होना नाराज होना यह सब है जिसका अभी तक कोई ट्रीटमेंट नहीं आया है बड़ लोग कहते हैं या ऐसे जो मेडिकल साइंस में जो साइंटिस्टों कहते हैं कि हिस्टीरिया एक मनोवैग्यानिक रोग है जिसमें साधी के बाद बीवाह के बाद आप्टर अप सही हो जाता है अब इसका रीजन क प्रोडरोगा क्रीमी इन सबसे फैलने वाले बीमारियों के बारे में ठीक है तो आप लोग ध्यान से देखते रहें तो अगर देखिए बात करी जाए हाँ सबसे पहले तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर आनुवंसिक रोग के बारे में अब यहाँ पर कुछ मैं आ तो बहुत आशानी से कोश्चन कर लेंगे कि कौन सी बिमारी वाइरस से फैल दिया है कौन सी कवक से और कौन सी जीमारू से यहाँ पर न याद करने वाला या यहाँ पर न समझने वाली कोई चीज नहीं है बहुत अच्छे से आप समझ सकते हो जैसे यहाँ ट्रिक देखिए ट्रिक है यह आनुवनसिक रोगों की इनको हम कहते हैं जन्टिकल डिसॉडर जन्टिकल डिजीज कहते हैं तो कि यह रोग आनुवनसिक होते हैं यानि हमारे पीडियों से हमारी पहले वाली पीडिय से हमारे अंदर ट्रांसफर होते हैं तो इसमें हमारा कोई दोस नहीं है तो यहां कहेंगे सीव ही सुन्दर है जो आपकी ट्रिक है वो बस यही है कि सीव कि सीव ही सीव ही जोस्तों क्या सुन्दर है जाहिशी बात है सीव ही सुन्दर है तो यहां देखें सी से सिंड्रोम होता है सी से होता है सिंड्रोम और वा से वडांधता और ही से होता हीमोफीलि यह तीन बिमारिया ऐसी हैं जिनके बारे में हम कह सकते हैं कि यह जो है आनुवंसिक रोग होते हैं और यह हमेशा expand करते हैं दोस्तों किस तरह से यह हमेशा expand करते हैं हमारी पीड़ी से हमारी पीड़ी में आते हैं यहां देखो जो syndrome है syndrome है दोस्तो आप पढ़ पाओगे यहां पर Turner syndrome का नाम दोस्तो यहां पढ़ोगे न इसको तो यहां पर जानोंगे आप किसके बारे में Turner syndrome दोस्तो Turner syndrome होता है यह महिलावों के अंदर बाजपन, कलाइन फैल्टर सिंड्रोम पूर्शों के अंदर न पूंशक्ता पटाओं सिंड्रोम इसमें बच्चों के उपर वाले होट कटे होते हैं जब पैदा होते ही वो एक Down syndrome है इसको हम कहते हैcept है on trying to understand ओन इसको कहते हैं Mongolism इसमें actually में क्या होता है जो बच्चा पैदा होता है सोटा सा सर बढ़ा होता है होट मोटे होट gossipy आंसे बहुत चोटी चोटी होती है न लोग है न जसको बोलते हैId लेइसто मंगोलिया different जो red और green color होता है इसमें हम different नहीं कर पाते because कि जो हमारी आखों में photo scene होता है उनकी उनका जो है amount घट जाता है और जानते हैं हमेशा ये बीमारी इसमें महिलाएं carrier होती है मतलब वाहक होती है अगर ये बीमारी महिलाओं के अंदर है तो महिलाओं में कोई effect नहीं आता है इस बीमारी का बट अगर ये महिलाओं जब पुर्सों में आती है न तो पुर्सों के अंदर इसका प्रभाव दिख जाता है ये ऐसे बीमारी होती है इसके बाद देखो हीमोफीलिया साथ हीमोफीलिया क्या है यह भी एक आनुवंसिक रोग होता है अगर मैं आप सभी से हीमोफीलिया की बात करूँ तो हीमोफीलिया भी चुआ चुआ सोड़ी तो यह भी आनुवंसिक बिमारी होती है तो अगर मैं हीमोफीलिया की बात करूँ आप सभी से न इसमें blood clot नहीं करता, मतलब अगर हमको चोट लगी है, वहाँ से bleeding हो रही है, तो blood वहाँ पे clot नहीं कर पाता है, ठीक है ना, यह भी एक genetical factor होता, यह भी महिलाओं से ही पैलता है दोस्तों, महिलाओं में ऐसी विमारियां जो virus से फैलती है देखो, virus से फैलने वाली विमारियों की एक लंबी trick है, कि रेखा 6 इंच का टोपी महंगा है, जा add कर दोबुन जिन्दगी की, अब यहाँ trick तो लेकिन trick आपको यहाँ पर समझना पड़ेगा कि trick कैसे बनी है, कैसे बनेगी, दोस्तो क्या इसके importance है, अगर tricky बात करूँ तो यहाँ आए trick के से पढ़ना सुरू करते हैं, हम सभी लोग film में देखते हैं दोस्तो क्या करते हैं, दोस्तो क्या करते हैं, तो जब हम लोग film में देखते हैं, तो फिल्मों में काफी हिट होती हैं, है की नहीं दोस्तों, फिल्म में काफी हिश होती हैं, तो ऐसी जोड़ी बहुत है, माले जबी, गुविंदा करिस्मा कपूर, गुविंदा रभीना, काजोल सारूख, आपके भोश्पुरी में बहुत सोड़ियां होती हैं, तो ऐसी एक ऐसा पेयर, जो हमेशा जब बनाता है, तो फिल्म में सुपर डूपर हिट होती हैं, मैं बात करूंगा, सदी के महानायक की और एक आजी की, दोनों एक समय ऐसा था जब बॉली बुट पर राज करते इनकी हर एक फिल्म सुपर डूपर हिट होती थी, तो हुआ ये कि एक बार ये फिल्म की सूटिंग करने के लिए जाहिर सी बात, जब फिल्में हिट होंगी तो लोगों के बीच दूरियां कम होंगी, मतलब नजदीकियां बढ़ेंगी और खासकर फिल्म में ऐसा होता है, आप देखिए ऐसे बहुत सारे एक्टर, एक्टरस हैं जो ऐसे साधी कर चुके हैं, क्यों? क्योंकि उनकी फिल्म में जब हीट होती है ना, तो उनकी जोड़ी आफी फेमस होती है, जब जोड़ी फेमस होती है, तो साधी कर लेते हैं आपस में, तो ऐसे ही हुआ, अमिताब जी और एक दूसरे की चैरिंग बढ़ गए थी, है ना, मान जान बढ़ गया था, तो एक ब बिना कुछ किये इसको यात कर लोगे तो रेखा जी और अमिताब गए सुटिंग करने एक स्विटियर लेंड वहां सुटिंग स्टार्ट हुई तो रेखा जी देखो स्विटियर लेंड एक ऐसा प्लेस है जहां हमेशा बर्फ गिरती रहती है जहां हमेशा बर्फ बारी होती पाधी रहती है तो फिलम की کी सुूटिंग स्टार्ट हुई अमिताब की सूटिंग थी, अमिताब का सूर था की रह भाहर कर देते हैं, बाहर, खुले में और और रेखा जी अराम से छत्री लगा करके बैठी होई है उनको बहुत ध्यान से देख रही है तो बर्फ गिर रही है और तीन चार घंटे हो गया सुटिंग करते करते हैं अमिताब ने जिन्स पहना हुआ है जैकेट पहना हुआ है सब कुछ पहना हुआ है अब एक घंटा की बात हो तो कोई दिखकत नहीं हो गई तो आपको कोई दिक्कत रहेगी तो आपके घर वाले नहीं पूछेंगे बाबु खाना खालो दवाई खालो या फिर मतलब धंग से रहो तमाम भई लोग केर करते हैं आप लोग भी केर करते होंगे लोगों का है गी नहीं तो वही हुआ तो यहां पर रेखा जी दंप परिसान हो गई तेंशन में आ गई क्या करें अब तो जब साम का वक्त आया मौल में कहां पर सूटिजल लैंड में एक शॉपिंग मौल में लिवा गई और वहां रेखा जी ने क्या किया अमिताब बच्चन के लिए एक बहुत ही प्यारा बहुत ही महंगा बड़ा ही मन से 6 इंच का इतना लंबा टोपी पसंद किया यह लाइक डिस कंटोप तो कंटो बहुत ही मेहंगा बहुत ही महंगा बहुत ही मेहंगा उनको अच्छा लग रहा था और चेंच का का यह लोक्त पसंद पियां अपलों समझ सकते हैं आप लो बहुत तमाम गल्फिंड वाइटन का मामला चल रहा है अगर मान लो कोई आपको गिफ्ट दे ऐसे और आप कह दो कि पसंद नहीं है तो गिफ्ट तुमारे उपर फेकेगी और पैर पटक करके भाग जाएगी लेकिन अगर गाओं के होगी न तो कहेगी मामा चूली भरसाइम जाओ तुमसे हमका मतलब नहीं है ठीक है न ऐसे तो वही हुआ अमिताब को टोपी पसंद नहीं आता है, अमिताब ने कहा रेखा 6 इंच का टोपी महंगा है, मतलब पसंद नहीं आया, इतना सुनते ही रेखा हो गई आख भबूला, रेखा ने कहा जा, जा एड़ कर, तू यहीं कर सकता है, जैसे अमिताब ने कहा रेखा 6 इंच का टोपी महंगा है, तुरंद बुस्य में आ गई, एदम आग बूला हो गई, कहा जा एड़ कर, दो बूंद जिंदगी की, जा उसी खुले में एड़ कर अपना, खुले में सूटिंग कर, दो बूंद जिंदगी वाली, उस समय अमिताब जी पोलियो वाला वही एड़ करते थे, दो बूंद जिंदगी की, ठीके दोस्तों, यही हुआ, चलो, आप देखो यहाँ पर इसी समय आएंगे, कि रेखा 6 इंच का टोपी महंगा है, तो रेखा ने क्या बोला, जा एड़ कर, दो बूंद जिंदगी की, देखो, रे से क्य होता है, मिजल्स, 6 छोटी माता, चिकन पॉक्स होता है, दाने पर जाते हैं, पूरी बॉड़ी पर, वैरिसेला वाइरस से होता है, इन से हैं, एंफ्लुएंजा, H1, H5N1, H1N1, ओके दोस्तों, आगे देखे, चेचक है, इसको बोलते हैं, स्माल पॉक्स, इसमें क्या होता है, इसमें पूरी बॉड़ी पर, पूरी बॉड़ी पर, बड़े-बड़े लाल दाने पर जाते हैं, इसमें बुखार बहुत अधिक होता है, और चेचक का जो ठीका है, एडवर्ज जनर्साब ने बनाया था, आगे का से कोवीड, कोवीड के बारे में आप परचित होंगे यह कितनी खतरनाक और कितनी जानले आव विमारी है, इसके बारे में कुछ कहने ही सकते हैं, और आगे दोस्तों बढ़ेंगे हम सभी लोग, तो टोस है ट्रोकमा, टोस है ट्रोकमा दोस्तों होता है, या आखों में होता है, और पी से पीलिया है, पीलिया आप जानते है, जो रखना meningitis बैक्टिरिया से भी होती है, वाईरस से भी होती है, दोस्तों meningitis है, इसको बोलते हैं मस्तिस्का बुखार, जब mening, जब हमारे ब्रेन की mening, जिल्ली में स्वेलिंग होती है, तब जाकर के होता है meningitis, आगे हर से हर्पीज है, हर्पीज एक योन रोग है, इसमें जनलां ग्रंथी में swelling आ जाने से गलसुआ होता है जीवन में एक ही बार होता है अगर आपको एक बार हो चुका है तो second time फिर नहीं होगा जासे है जापानी इंसेफलाइटीस जापानी इंसेफलाइटीस एक mosquito के काटने से होता साथ यो actually में एंसेफलाइटीस mosquito होता है जब वह काटता तो जापानी बुखार होता है जापानी इंसेफलाइटीस को बोलतम सभी लोग आगे देखिए A से AIDS है तो जाएट कर तो जासी हो गया A से AIDS है आप जानते है acquired immunodeficiency syndrome HIV वाइरस से फैलता है और यह हमारे lymphocyte पर attack करता है और अटाइक करके पूरी बॉडी को नक्स कर देता है और इसके उपचार के लिए होता है ELISA test जोस्तों ELISA क्या होता है enzyme linked immunosolvent assay इसके बाद डास डेंगू डेंगू फैलता है एडीज अज़ टाइगर female mosquito से ओके औ platelet घर जाता है जिससे कि हमारी body के अंदर blood taut नहीं करता आख नाक कान से blood बहार निकलता है polio यह होता है polio mitis virus से polio हाला कि हम मुक्त हो चुके हैं बट कभी-कभी देखा जाता तो तो और अगर मैं polio की बात तो polio ऐसा रोग है जिसमें हमारे जिसमें हमारे body के जो अंग है body part है हाथ पैर या पर हमारा brain है इनका विकास रुक जाता है यह अल्प विक्सित रहते हैं ओके तो यह रहा virus से होने वाले रोग देन हम आगे बढ़ेंगे और सात्यों बात करेंगे जीवाडू यह बैक्टिरिया से होने वाले रोगों की तो अगर मैं आप सभी से बात करूँ जीवाडू से होने वाले रोगों की तो मेरी बात को धिहान पूर वक्त अच्छे से सुनिएगा और अच्छे से समझ करके आगे बढ़िएगा जैसे की बैक्टिरिया से जीवाडू से कौन-कौन से diseases फैलते हैं देखिए यह आप जानते हैं मैंने कई जोडियों के नाम लिए थे मैंने कहा था उसमें काजोल और सारूक काजोल और सारूक की एक मूवी आये थी 1994 में उस मूवी का बहुत चर्चिक डायलाउग था जा सिमरन जीले अपनी जिंदगी आप सब को याद होगा सबने याद कि होगा इसको तो उस समय की मैं बात करूँगा 1994 का एक सीन है उसी मूवी का जिसके बारे में थोड़ी बात करूँगा आप सभी से और सीन समझाओंगा और किस प्रकार से उसमें काजोल और सारूक बात कर थे आपस में इसकी बात करूँगा तो 1994 की बात है उस मूवी में सिमर तो उसके था टीवी और डिवीडी थी, और उसमें वह तीवी यह ऐसी टीवी या ऐसी डीवीडी कि अगर एक बार, अगर एक बार मूभी रुख जाए, मतलब चाहे कनेक्शन चला जाए, या फिर कोई तार हिल जाए, किसी कारण से, अगर मालीजी कहीं से भी, अगर कहीं से भी मूवी रुख जाती थी, तो दोबारा फिर से सुरू करते थे, और सुरू से इसको फरवर्ड करते थे, लास्ट तक फिर दिखते थे, अब हुआ उसी मूवी में, उसी सीन में देखा गया है, कि काजोल बैड करके एक मूवी देख रही है, और मूवी का वही आखरी सीन च प्राइड करके इसका मूवी देख रही है, अब मूवी देख रही है, तो हुआ ये, उसी मूवी का सीन है, साथि हुआ ये, कि जो तार था डीवीडी का, और टीवी का, वो तार बहुत धिला हो गया था, जैसे मूवी चलती है, कुछ दर चलने के बाद क्या, वो पलग जो है, गिर गया, पलग बहुत धिला हो गया था, तुरन पलग गिर गया, और जब पलग गिर गया, तो काजल उठती हैं, सिवरन उठती हैं, और मूवी को, भै मूवी रुख गई, अब जब मूवी रुख गई ना, तो फिर से लगाया पलग, फिर से मूवी ओन किया, डीवीडी ओन किया, और फिर से मूवी को सुरू से अंत तक भगाया, जब अंत तक भगाया मूवी को, पीर देखरा शुरू किया अब वह विचारी दो मिनट मोवी देखते हैं प्यार से ह सब जो है दो मिनट मोवी देखते हैं प्यार से और दो मिनट चलने के बाद फिर से क्या हुआ फिर से मुवी फिर से प्लग हिल गया और मुवी बंध हो गई जरी गुशाती है क्या हो गया उठती है फिर से उठने के बाद फिर लगाती है प्लग फिर टीवी डीवीडी आन करती है फिर बगाती है अन तीम तक और फिर देखना सुरू करती है और फिर त चार मिनट चलने के बार après से क्या हुआ पिर से मुझी रुख गई कि अब लो किस बार तो बेचारी बहुत जला गई लेकिन कोई बात नहीं इतना परसान हो गई अब तो सिमरन के पीछे राज खड़े थे, सारुख खड़े थे, आप बताओ, क्या जब सिमरन परशान हो गई, जला गई, तो सिमरन को देख करके क्या राज नहीं परशान होते, तो सिमरन को देख करके राज भी परशान, मतलब सिमरन को देख करके राज भी परशान, मतलब सारूख खान ने क्या कहा अब जो है उनको परिशान देख करके सारूख खान से देखा नहीं जा रहा है तो राज ने कहा कि ए सिम्रन जैसे बोलते हैं ए सिम्रन मैं टीवीवीडी का टिका दू मतलब तो राज ने कहा मैं टिवीवीडी का टिका दू तो वही ट्रीक है water तो यह सती हो है से यहा Arizona होता है यहाभी एक विमारी होती विपरियों से फैलता है उसके रॉंड गानगों में यही भर वरत ARE च्छांव से इंध्यार चैथर कि बूहार दोने का भर होता है rainbow trout इसमें दोस्तों हाथ पैर में company से होता है आगे नीमोनिया नीमोनिया आप जानते है डिपलो कोकस नीमोनी से फैलता है इसका प्रभाव हमारे respiratory path को हम कहते है आत का बुखार आगे ती-वी स्कों बोलते हैं माइको बर अगे ढिया है अगे दीम मारी से विमारी से वह सो अगे मैंसम्यादी बुखार टीवी से तीवी दो और साइलेन है डिस डिफ्री मजन विजततना फुडप्center इसको बोलते बॉटलिजम एक ऐसी विमारी होती जिसमें दोसित भोजन करने से पूरी बॉड़ी अकर जाती है और व्यक्तिकी मिर्टी भी हो सकती है आगे आगे का से काली खासी है इसको बोलते हुपिंग कप अगर मैं हुपिंग कप की बात करूं तो इसमें कुत्त जैसे ख ऐसा रोग होता है जिसको भोलते धरूस झतों हूलने बव्योरग रिमीसी ईकल्फि और दर्थाव करें वहनु कैसेrias पहलता है हैं जानने पास हिरुण के वो ऐसे जोग से जबनाग एक जान को आत्याँ हो रही करेंद्रимся मांदब एकहल processis इंटि बॉड बैयोटिक का इस्तेमाल किया जाता है वोगे दोस्तों यह रहा जीवानुओं से होने वाले रोग अगर हम आगे बढ़ें तो ऐसे ही कुछ रोग होते हैं जो फैलते प्रोटो जोवा से प्रोटो जोवा मतलब प्रोटिष्टा जैसे की अमीबा पैरामीसियम है कि आपने पहली बार इस तरह से पढ़ा है या फिर आपको आसानी से याद हो रहा है देखो अब हम आगे बढ़ेंगे प्रोटो जोवा से होने वाले रोग जैसे कि अमीबा है या दोस्तों एंट अमीबा है या फिर दोस्तों इसमें जो है तुमाम चीज़े होती है प्लाज् कर रहा हूं आप सभी से हुआ ऐसा कि आपके पापा देखो आप सहर में रहते हैं आप सहर में रहके पढ़ाई करते हैं तो आप कहा रहते हैं आप रहते हैं सहर में और साथियों सहर में रहके पढ़ाई करते हो तो हुआ ये कि आप जब घर पे पहुंचे न आप देखो सह सहर में क्या था सहर में आप दो बे तक परतित रात में तू पीम तक तू एम तक अब सातियों हुआ क्या कि आपकी फादर ने कहा आप से कि बेटा सुबहे एक काम है ठीक पांच बजे एक अंकल आएंगे आपको पैसे देंगे और उनसे पैसे लेकर रख लेना नहीं तो अंक बजे आप सोए और दुर्भागे से उठना था आपको कित्ते बजे पांच बजे लगाया आपने अलार्म लेकिन दो बज़े तक आप पढ़े नहीं थे मूवी देखे थे तो आपके मोबाइल की बैटने हो गई डाउन जब तक जब तक पांच बजा उसके पहले मोबाइल प्रफ हो गया जब फोन ओफ हो गया तो एलाम बजा ही नहीं तो आप उठ कहा पाए आप उठे नौ बजे वो जो अंकल आये थे वो आये और चले भी गए आप उठे नौ बजे और जब नौ बजे आप उठते हैं ना तो आपके फादनने पूछा पैसे ले लिए तो आपने क्या बोला जब फादन कहां कल से मिले तो आपने क्या बोला कि पापा मैकल सो गया पापा मैं कल सो गया और जैसे इतना सुना आपके पापा ने उनका नुसान हो गया क्या पापा आपकी आरती उतारेंगे बड़ा अच्छा काम करके आए बेटा लोग तुम्हारी आरती उतारे पापा तुरन गुसा हो गया मार लाठी लाठी दम सही कर दिये यहाद पाप से क्या होता है पाप से पायरिया होता है पायरिया का प्रभाव हमारे गम्स पर होता है वहाँ सिपस निकलता है पानी निकलता है और मूँ से दुरगंद आती है आगे पाप से पेचिस है दोस्तों पास से पेचिस है पेचिस एक ऐसी ब्याधी है पेचिस एक ऐसा रोग है जिसमें कहते हैं कि हमारी आते प्रभावित होती है मल्क के साथ रख निकलता है आगे मलेरिया मलेरिया कई कारकों से होता है प्लाजमोडियम वाई वैक्स है प्लाजमोडियम मलेरी है प्लाजमोडियम ओवेल है ठीक है ना अब अगर हम बात करें हैं पर मलेरिया के बारे में तो मलेरिया एक ऐसा रोग है एक ऐसी ब्याधी है जिसमें बहुत कपकपी होती है तेज बुख या फिर जब यह आता है ना तो दो दिन बाद आता है या परड़े साम को आएगा या दो दिन बाद आएगा या हफ्ते भर बाद आता है तो मलेरिया कई प्रकार से फैलता है कहते हो प्लाजमोडियम वाई वैक्स है प्लाजमोडियम ओवेल है प्लाजमोडियम मलेरी है तो बागी देखी सो गया, इसको बोलते हैं निद्रा रोग इसको हम बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं sleeping disease, एैसे विमारी होती, जिसपे पुरी बाड़ी में आकराण रहती, पूरी बौडी दर्द करती है और हम लोग खुब सोते हैं दवा के सोते हैं इसको हम बोलते हैं sleeping disease, निद्रा रोग आगे, साथे देखी यहां पर देखिए, अब यह कैसे फैलता है, यह फैलता है cc मक्ही से, cc मक्ही से, तो यह फैलता है cc fly से, है न, इसके बाद देखो, आ फंगस से फैलती है जो फंजाय से होती है अगर फंजाय से होने वाली बिमारी की बात करें तो आप फंगस जानते हैं को फफूद कहते हैं कि यहां पर जो फफूद है इनसे क्या क्या फैलता है क्या क्या रोग इनसे होता है इसकी हम बात करेंगे देखिए आप हम सब तयारी क करने के दोहर में कभी-कभी selection बहुत विलम से होता है तो definitely हम लोगे बाल तक पक जाते हैं बाल तक निकल जाते हैं कई लोग ऐसे होते हैं जो बीच से गंज जाते हैं लेकिन नोकरी मिल जाने के बाद साधी का कोई मानक नहीं होता है अगर आप गंजे हैं या चोटे हैं अब माली जी एक बैक्ती थे वो तैयारी करते थे और उनको सफ़ाल जब उनको लुकरी मिली तब तक उनके बाल यहां से पुरा सफ़ाशट गायब हो गये थे लेकिन लुकरी मिलने के पार साधी जब उनकी लगी तोविक लगाया और विक लगा करके सब कुछ हो गया तिलक ससुराल में अब वो टकले हैं इसके बारें किवल उनकी बीवी जानती थी ससुराल पक्ष से और कोई जानता नहीं था वो ब्यक्ति गया ससुराल में अपने उनको बुलाया गया कि आई आपका खातिर भाव करते हैं और बड़ा खुस हुआ कोट पेंट टाई पहना कुछ खा रहा है अच्छा वहां पहुंचने के एक घंटे बाद एक प्रजाती थी घर में साली नाम की वह आती है और साली हमें साथ जीजे को परसान करती है कि वहां पर भी एक साली थी और बिचारे वो जो है जो गए ससुराल गए थे को बड़ा पर फ्यूमार करके लगा के फैल लवली और मस्त बैट करके सेफ दबाग खा रहे हैं फूरूट खा रहे हैं मतलब मने मन मुस्क्रा रहा है सेफ खा रहे हैं तब तक साली पीशे से आती और हां वो टोपी लगाए थे उस समय तो कि गंजे थे टोपी लगाए थे बिख था नहीं अब भाई कितना विख लगाएंगे वह यह क्या हुआ कि बीवी बीवी तो अंदर थी सब लों अंदर थे साली आती जोर से मारती एक उनकी और जॉय दिया उड़िए अ कि फरी तो रहें तकि खाली खालीयाद सामने आ गए理ुए देखती है साली को अंदरो है गंजा दा माध कहती हाँ गंजा दा माध अरोपर से खाय फरूट गंजा दा माध, खाये फरूट या किसने हैं और शाली ने कहा तो देखो गंजापन गंज़ापन दमा से दमा होता है, दा से दाद है, खा से खाज है और एसे है एतलीट पूट जी ऐसे रोग है, ये ऐसी भ्याधिया今回 best दाष्ट, जी यह जो घंज़ापन भाल्डनेर अरी इस ये से घंऴाइ इस्त मदूश होती हैं जिससे हमारे फेपड़े सही से वायू गरहन नहीं कर पाते दोस्तों दाद है तो अच्छा पर होता है रिंग वम उसको बोल देते हैं हम लोग खाज है सफेद दाग दोस्तों एटलीट फूट यह ऐसी बिमारी होती जो महिलाओं के कोमल अंग मतलब जिससे जो हाथ होते है एथलीट फूट साथ यह तो ऐसा देखे रोग होता है अब इसके बाद देखिए कुछ टेस्ट और तेस्ट है उसके बारे मुलों बात कर लेते हैं है ना फटा फट से और तो टेस्ट कौन-कौन से है सारी बाते करेंगे जैसे की अब यहां जब किसी को दोस्तों ड जैंगू के लिए क्वार्निक्वेट टेस्ट होता है डिथीरिया के लिए क्या है सिक टेस्ट है अर लाल फीवर दोस्तों के लिए डिक टेस्ट होता है अगर किसी की आखों में समस्या है उसके लिए होता है अपका जो है इस्ट्यारा टेस्ट कलर विजन हिस्टैमिन टेस् इसके बाद HB1-AC होता है मधुमै के लिए treadmill test होता है हर्दाय के बारे में जानकाली के लिए गोल्ड कौन्सी फिरावन दोश्तो चारों के लिए होता है आगे है वाइडल टेस्ट । ताइफाय दोस्तो के लिए होता है आगे है hanging drop test यह कालरा के लिए होता है बरो इंग test दोस्तों यह इसके वीज के लिए होता है एलिसा परिच्छन दोस्तों AIDS के लिए होता है RT-PCR reverse transcription polymer chain reaction यह दोस्तों COVID के लिए होता है आगे बढ़ते हैं यहां देख लो आप सभी लोग आगे है रोग समझेटी का मतलब जो वैक्षिनेशन होती है वैक्षिन की खोश कौन-कौन कर आगती आए तो छेशक का है गाल्मेट ग्रीन सहाब ने खैसरा का थामस्तीबल ने किया हो आगे फोलियोंका जॉन स सालक ने मम्स का दुस्तों हिस्टैमिन ने चिकन पॉक्स का ताका हासी ने मेलेंजाइटिस का इसमिस साहब ने किया हुआ है यह प्रमुख जो है वैक्सीन है और इनकी खोज किसने की है यह भी आपने देख लिया है देखो यहां से आपके एक्जामिनेशन में इससे उपर ठीक है ना यानि कौन सी बिमारी किस कारण से हो रही है कौन बैक्टिरिया है कौन वाइरस है कौन फॉंजाई है कौन सा प्रोटोजोवा है मैंने इतना बता दिया और हर बिमारी का एफेक्ट कहां कहां होता है यह भी हमने बातों बातों में कर लिया है प्लस इन बिमारियो test होते हैं परिक्षड होते हैं तो सातियों आप सभी लोग इस टॉपिक को अच्छे से नोट कर लेजे screenshot लेकर के यह हमेशा जब भी आप किसी एक्जाम में बैठेंगे तो हर एक्जाम के लिए यह आपके लिए रामभान सावित होंगे तो आप सभी प्यारे सातियों को फिर से नमस्कार फिर से जैहन जहां रहिए हस्ते रहिए अच्छे रहिए